Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि job work के केस में e way bill कैसे बनाते हैं। तो job work के केस में e way bill बनाने के लिए सबसे पहले हमने e way bill की आईडी लॉगिन कर रखी है और इसके बाद e way bill और जनरेट न्यू वाले टैब पे जाएंगे। अब job work के अंदर दो कैटेगरी होती है, एक होता है जब job work पे माल भेजते हैं और दूसरा होता है जब job work से माल वापस रिटर्न आता है। तो पहली जो कैटेगरी होगी वो होगी जब job work पे माल भेजेंगे। तो फर्स्ट यहाँ पे आउटवर्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे job work. Job work select करने के बाद जो job work पे माल जाता है वो डिलीवरी चालान से जाता है, तो यहाँ पे चालान नंबर लिखे जाते हैं। चालान नंबर के बाद चालान की डेट लिखेंगे, बिल फ्रॉम में अपना नाम आ जाएगा और बिल टू में अगली पार्टी के जीएसटी नंबर लिखेंगे। जैसे ही अगली पार्टी के जीएसटी नंबर लिखेंगे यहाँ ऑटोमेटिकली उस पार्टी का आ जाएगा नाम। नेम आने के बाद यहाँ पे पूरी डिटेल ऑटोमेटिकली जीएसटी नंबर लिखते ही ऑटोमेटिकली पूरी डिटेल आ जाएगी और यहाँ प्रोडक्ट नेम जो भी होगा, एचएसएन कोड, बाकी डिटेल यहाँ फिल करके सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। ये हो गया job work पे जब माल भेजा जाता है। नेक्स्ट आता है job work रिटर्न, मतलब job work से जब माल वापस आता है तो उस केस में e way bill कैसे बनता है। इसके लिए अगेन मैं होम पेज पे जाऊंगा और यहाँ e way bill और जनरेट न्यू वाले टैब पे क्लिक करेंगे। इसमें यहाँ पे इनवर्ड हो रहा है क्योंकि job work पे जो माल भेजा हुआ है वो वापस रिसीव हो रहा है, तो इस केस में इनवर्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है job work return. Job work return करते ही यहाँ देखो बिल टू में जिस पार्टी से माल आ रहा है वो आ गया, बिल फ्रॉम में यहाँ पे अपनी डिटेल आएगी, तो यहाँ पे अपने जो जीएसटी नंबर होंगे ये लिखेंगे। जीएसटी नंबर लिखते ही यहाँ पे अपना नाम आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे प्रोडक्ट नेम वगैरह जो भी डिटेल होगी वो डिटेल फिल करके सबमिट वाले टैब पे क्लिक किया जाएगा। तो इस प्रकार से job work के केस में e way bill बनाया जाता है। Thank you for watching.